नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है GAJKESARI_bio classes में। और आज हम Maleic acid के बारे में समझेंगे। Maleic acid जो है BSc.2nd Year के organic chemistry का भाग है। इसमें Maleic acid का सबसे पहले देखते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला। मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो इसका है C four H four O four, C four H four O four इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है। इसमें कार्बन के चार परमाणु होते हैं, हाइड्रोजन के चार परमाणु होते हैं और ऑक्सीजन के भी चार ही परमाणु होते हैं। इसे लिखेंगे कैसे, C H C double O H double one C H C double O H, इस प्रकार इसको हम लिखते हैं। इसमें सी डबल ओ एच के दो ग्रुप हैं, दो ग्रुप हैं। इसको हम देखने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, वही बात जैसे पहले हमने मेल, मेलोनिक एसिड में देखा था, सक्सिनिक एसिड में देखा था कि सी डबल ओ एच दो सी डबल ओ एच ग्रुप होने की प्रेजेंस को देखने के लिए हमें डाइस इसे सोडियम हाइड्रोक्साइड के दो परमाणुओं के साथ दो अणुओं के साथ तथा इथाइल अल्कोहल के दो अणुओं के साथ क्रिया करानी पड़ती है। सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब दो क्रिया दो अणुओं के साथ जब क्रिया कराते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड के, तब हमें sodium high sodium di sodium मेल मेलेनेट मेलिएट बनता है, डाई डाई सोडियम मेलिएट प्राप्त होता है। इसका जो फार्मूला है वो है C H C double O N A double one C H C double O N A. इसी प्रकार यदि हम इथाइल अल्कोहल के साथ जब रिएक्शन कराते हैं तब इथाइल अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराने पर C C H C double O C two H five double bond C H C double O C two H five हमें प्राप्त होता है। इसको कहते हैं डाई इथाइल मैलिएट, ठीक है, इसे कहते हैं डाई इथाइल मैलिएट। इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें C double O H group होता है। तो C double O H group जो होता है वो किस पोजीशन में स्थित होता है, इसको देखने के लिए हमें इसको गर्म करना पड़ता है। गर्म करने से इसमें से एक वाटर का एक अणु निकल जाता है। वाटर का एक अणु निकलने से इसमें ये मैल, मैलिक, मैलिक एनहाइड्राइड हमें प्राप्त होता है। मैलिक एनहाइड्राइड का जो फार्मूला है वो हम आपको लिख के बता देते हैं। Maleic acid, Maleic acid का जो फार्मूला है वो है C H double one C H, ठीक है, सी ओ सी ओ और एक ओ। इस प्रकार हमें मैलिक एनहाइड्राइड को लिखते हैं। और ये बनता कैसे है, एक वाटर का अणु निकलने से बनता है। इसके बाद देखते हैं कि इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर क्या बन सकता है। इसका जो पॉसिबल स्ट्रक्चर बनता है वो इस प्रकार बनता है। ये लिखा है सामने, सी के साथ एक एच लगेगा और नीचे वाले सी के साथ भी एक एच लगेगा और ऊपर वाले सी के साथ एक सी डब्ल्यू एच लगेगा और इधर भी एक सी डब्ल्यू एच लगेगा। कुल मिलाकर हम क्या कह सकते हैं कि सी के साथ एक तरफ एच और एक तरफ सी डब्ल्यू एच लगता है और नीचे वाले सी, दूसरे वाले सी के साथ भी उसी पोजीशन में एच के नीचे ही एक एच और सी डब्ल्यू एच के नीचे ही एक सी डब्ल्यू एच लगता है। इस प्रकार हमें पॉसिबल स्ट्रक्चर प्राप्त हो जाता है Maleic acid का।
सबसे अंत में आता है सिंथेसिस। <clears throat> जैसे कि सक्सिनिक एसिड में, मेलोनिक एसिड में और Maleic acid तीनों में हमने सबसे लास्ट में ही सिंथेसिस बताई है। Maleic acid की सिंथेसिस करने के लिए कार्बन हाइड्रोजन को लिया जाता है। कार्बन हाइड्रोजन को लेकर हम इसमें इलेक्ट्रिक स्पार्क कराते हैं। इलेक्ट्रिक स्पार्क कराने से सी टू एच टू इसमें हमें प्राप्त हो जाता है। इसके बाद इसमें ब्रोमीन के साथ जब रिएक्शन कराते हैं तो C H B R C H B R हमें प्राप्त हो जाता है। C H B R double one C H B R हमें प्राप्त हो जाता है, डाइब्रोमो एसिटिलीन। इसके बाद हमें के सी एन के साथ जब क्रिया कराते हैं, पोटेशियम साइनाइड के साथ जब क्रिया कराते हैं तो के बी आर निकल जाता है और के बी आर निकलने से बन जाता है C H C N double bond C H C N बन जाता है। इसकी जब हम हाइड्रो वाटर के साथ क्रिया कराते हैं तब वाटर के साथ क्रिया कराने से हमें बनता है C H C double O H double bond C H C double O H. इस प्रकार हमें लैब के अंदर Maleic acid हमें प्राप्त हो जाता है। एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा Maleic acid का फॉर्मूला। मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है इसका C four H four O four होता है। इसमें दो C W H group present होते हैं। इसकी प्रेजेंस को देखने के लिए हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड क्रिया कराते हैं, तब हमें डाई सोडियम मैलिएट प्राप्त होता है। जब हम इथाइल एल्कोहल के साथ क्रिया कराते हैं तब डाई इथाइल मैलिएट प्राप्त होता है। इससे इसकी इसमें दो सी डब्ल्यू एच होने की पुष्टि हो जाती है। सी डब्ल्यू एच किस पोजीशन में स्थित है ये देखने के लिए हमें हमें इसको गर्म करना पड़ता है, जिससे हमें एक वाटर एक वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है। एक वाटर मॉलिक्यूल तभी निकल सकता है जब दोनों सी डब्ल्यू एच अलग अलग कार्बन पोजीशन पर स्थित हों और हमें प्राप्त होता है Maleic एनहाइड्राइड। Maleic एनहाइड्राइड प्राप्त होता है। इससे हमें पता चलता है कि पॉसिबल स्ट्रक्चर जो है वो C H C double O H C H C double O H, इस प्रकार हम इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर को लिख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद लास्ट में आता है लैब के अंदर इसकी सिंथेसिस करने की। लैब के अंदर सिंथेसिस करने के लिए कार्बन हाइड्रोजन को लिया जाता है, इसमें इलेक्ट्रिक स्पार्क किया जाता है, तब हमें C H C two H two प्राप्त होता है। हमें उसके ब्रोमीन के साथ क्रिया कराने पर C two H two B R प्राप्त हो जाता है। इसके बाद के सी एन के साथ क्रिया कराने पर C two H two C N two प्राप्त हो जाता है और फिर वाटर के साथ जब क्रिया कराते हैं तब हमें C H C double O H double bond C H C double O H हमें प्राप्त हो जाता है, Maleic acid हमें प्राप्त हो जाता है। अगर आज का वीडियो आपको समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, तब आप कृपया करके इसे लाइक करें और अपने वीडियो, इस वीडियो को अपने साथियों के साथ जो भी आपके साथ पढ़ते हैं BSc.2nd Year में, उन सभी साथियों के साथ शेयर करें। फेसबुक पर शेयर करें, ट्विटर पर शेयर करें, टेलीग्राम पर शेयर करें।
व्हाट्सएप पर शेयर करें। इसके बाद अगर पहली बार आप मेरे चैनल से जुड़े हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे कि प्रत्येक वीडियो जो भी मैं अपलोड करूं उसका पह, उसका नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच सके और आप मेरी वीडियो को देख सकें। मैं अपने हैंड राइटिंग नोट्स को आपके साथ शेयर कर रहा हूं, जिससे कि और समझा भी समझाता भी जा रहा हूं, जिससे कि आपको सभी किसी भी प्रकार की इसमें प्रॉब्लम ना हो और आसानी से आप नोट्स बना सकें। Maleic acid का मैंने इस आज वीडियो बनाया है। इससे पहले मैंने मेलोनिक एसिड का वीडियो बनाया था और ये दोनों वीडियो बनाने से पहले मैंने सक्सीनिक एसिड का वीडियो बनाया था और मेलोनिक एसिड का वीडियो बनाया था। तो इस प्रकार सक्सीनिक एसिड आपका कंप्लीट हो गया है, मेलोनिक एसिड आपका कंप्लीट हो गया है और आज आपका Maleic acid भी कंप्लीट हो गया है। इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आऊँगा टार्टारिक एसिड का। टार्टारिक एसिड की पूरी फुल डिटेल आपके साथ शेयर करूँगा।